आज हम जानेंगे कि आत्मा जब अमर है तो वो जन्म मरण क्यों करती है? क्या अमर का भी जन्म मरण होता है? अमर यानी कभी न मरने वाला, तो फिर जन्म मरण कैसा? तो हम जानते हैं कि आत्मा अमर है, अमुक मर गया है और अमुक जन्मा है, ये भी जानते हैं। अमर पदार्थ की मृत्यु नहीं होती और मृत्यु हुए बिना कोई पैदा नहीं होता, तो फिर अमर आत्मा का मरण एवं जन्म कैसे होता है? तो जन्म और मरण से आत्मा का अस्तित्व नहीं मिटता, ये तो आत्मा की अवस्थाएं हैं। आत्मा को एक जन्म स्थिति से दूसरी जन्म स्थिति में पहुंचाने वाली है। संसारी जीवों की मुख्य जन्म स्थितियां चार होती हैं, इन्हें चार गति भी कहते हैं: नरक गति, तिर्यंच गति, मनुष्य गति और देव गति। नरक गति के अंतर्गत आते हैं नरक में दुख भुगत रहे नारक जीव। तिर्यंच गति के अंतर्गत आते हैं एक इंद्रिय से लेकर पांच इंद्रिय तक के सारे ही जीव, जैसे जलचर, स्थलचर और खेचर। मनुष्य गति के अंतर्गत आते हैं सारे ही मनुष्य। देव गति के अंतर्गत आते हैं सब प्रकार के देव। मनुष्य और तिर्यंच गति के जीव तो हमारी आंखों के सामने है, पर नरक और देव हमारे सामने नहीं है, फिर भी उनके अस्तित्व से इनकार नहीं कर सकते हैं। संसार के सारे ही जीव अपने कर्मों के उदय से इन चारों गतियों में परिभ्रमण करते रहते हैं, जब तक कि वे सिद्ध, बुद्ध और मुक्त नहीं हो जाते। तो जब तक आत्मा कर्मों से मुक्त होकर अमरत्व या अपने शुद्ध चैतन्य स्वरूप में नहीं लौटती है, तब तक इन चारों गतियों में आत्मा का जन्म और मरण चलता रहेगा। हम बस संसार के चक्कर काटते रहेंगे जब तक कि हम जग नहीं जाते कि मैं संसार में भटक क्यों रहा हूँ, तब तक अमर आत्मा का जन्म और मरण चलता रहेगा। तो आपको क्या लगता है, इन चार गतियों में सबसे ज़्यादा जीव कौन सी गति में है? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।